बायो स्टेट इंडिया लिमिटेड किसानों के लिए फसल की उपच और गुनवत्ता बढ़ाने के लिए विवित क्रिस्म के आधलिक उतपाद और सेवाएं प्रदान करती है बायोस्टेट का प्रहुक उत्पाद बायोजाइम बायस्टुमुलेंट उत्पादों में नमबर बन एबम लीडिंग ब्राण माना जाता है बायोजाइम नार्वे से आयातित एसकोफाइलम नोडुसम नामक समुद्री घास से बना जाता है जिसमें बेशुमार प्राकृतिक पोशक्तत्व, वृद्धी हर्मोन तथा खनीश का भंडार होता है नार्वे से आयातित इस समुद्री घास को लेक्टो बैसिलस फर्मेंटेशन तक्निक द्वारा बायोजाइम में तब्दील किया जाता है खेत में आसान तरीके से इस्तिमाल के लिए बेंटुनाइट मिनरल्स के आधार पर खास तक्निक द्वारा बायोजाइम दानेदार बना जाता है बेंटुनाइट मिनरल्स गुजरात के भावनगर शेत्र में प्राकरतिक खानों में पाय जाता है बेन्टुनाइट मिनरल्स जो अला मिखी के राग की गात से बनता है जिसमें बहुत सारे प्रकार के खनीच होते हैं इसलिए खानों से निकाला गया बेन्टुनाइट लाल, पीले, नारंगी जैसे विभिन्न प्राकर्तिक रंगों में पाये जाता है बेन्टुनाइट मिनरल्स खेत के लिए बहुत उप्युक्त है इसमें केल्शियम, सिलिका, सोडियम, आयरन, पोटिशियम इत्यादी आवशक पोशक्तत्व होते हैं ये मिट्टी के पानी को सोखनी की शमता और उपजवपन बढ़ाता है खान से निकाले गए बेन्टुनाइट को क्रश किया जाता है और अनुकुल आकार के दाने चुने जाते हैं इन दानों को भट्टी के तेल में बिलाकर लगभग 300 डिग्री सेलसियस तापमान पर ढून कर कड़क किया जाता है ताकि इनकी समुद्री घास के द्रवरुप अरक को सोखने की शमता बढ़ सके समुद्री शेवाल के अरक को सोखने के बाद दानों का रंग काले से बदल कर हलका दूसर हो जाता है ग्रेडिंग के बाद इसे आटोमेटिट मशीन द्वारा पे किया जाता है हर बैच की गुणवत्ता जाँच की जाती है जैसे की मेश आकार, डस्टिंग, पानी सोखना, खनीश का प्रमान इत्यादी बाजार में उपलब्द विविद दानेदा जाइम की जाँच बाय स्टेट रिसर्च सेंटर में की गई और ये निशकर्ष पाए गए की पाउडर, रूप और जोटे आकार के दाने समुद्री घास का कम अर्ख सोखते हैं गहरे रंग के काले दानों में समुद्री घास की मातरा कम और डाई की मातरा जादा होती है पानी में आसानी से गुलने वाले दाने अच्छे से भुने नहीं होते इसलिए इनकी द्रवरूप समुद्री घास सोकने की शमता कम होती है उच्च गुनवत्ता के बायोजाइम दानेदार बनाने की प्रक्रिया में आपने इन चीजों पर जरूर गौर किया होगा बायोजाइम दानेदार विबिन रंग के होते हैं क्योंकि ये प्राकरतिक खनीच बेंटोनाइट पर आधारित होते हैं समुद्री घास के द्रवरूप अर्क की सोकने की शमता बढ़ाने के लिए दानों को भून कर कड़क बना जाता है समुद्री शेवाल के अर्क को सोकने के बाद दानों का रंग काले से बदल कर हलका धूसर हो जाता है हर फसल के पोशन की जरूरत को ध्यान में रखकर बायोस्टेट ने बायोजाइम दानेदार के विबिन उत्पादों का निर्बान किया है बायोजाइम दानिदार के इस्तमाल से खेट में सुख्ष्म ज्युगों की संख्या एवं गतिविदी बढ़ती है पोधों को अतरिक पोषण एवं खनिश प्रात होते हैं और उनकी ग्रहन शम्ता बढ़ती है पोधों की तनाव के प्रती सहन शीलता बढ़ती है इसलिए बायोजाइम दानेदार के इस्तमाल से मिट्टी की कुल संरशना और स्वास्त में सुधार होता है बायोस्टेट रिसेश सेंटर ने आधनिक तक्निक द्वारा जादा ताकतवर Amaz-X दानेदार का दर्बान किया है इसमें प्राकर्तिक समद्र घास, युमिक एसिड, एमिनो एसिड, प्रोटिन, सिलीका और खनीजो का मिश्रण होता है Amaz-X के दाने धूल विरहित और एक समान आकार के होते हैं खेती में उन्नती और किसानों के चहरे पर मुस्कान यही बायो स्टेट कमपनी का उद्देश है जब भी हम हमारे किसानों के चहरे पर मुस्कराट देखते हैं, तब हमें हमारे उद्देश की तरफ बढ़ने की प्रेड़ना मिलती है